जय हिंद दोस्तों, जय जवान और जय किसान, ये नारा यूं ही नहीं लगा है, दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, क्योंकि किसान का बेटा ही जवान बनता है। किसान अपनी धरती जोत करके अनाज पैदा करता है, इस देश का पेट पालता है। उसी तरह जवान सरहद पर खड़ा होकर के अपना खून पसीना बहाकर सर्वोच्च बलिदान देकर इस देश की रक्षा करता है, देश की एकता और अखंडता के लिए काम करता है। और यही काम हमारे बहादुर सैनिक जंतर मंतर से कर रहे हैं, यानी सबका सैनिक संघर्ष कमेटी, जिन्होंने जिन्होंने किसानों का साथ मिल रहा है, यानी जो 25 नवंबर को रेल रोको आंदोलन होगा और उन्होंने किसान आंदोलन में इनका साथ दिया था। अब किसान आंदोलन के जो मुखिया हैं और जो किसान आंदोलन के जो बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने वाले लोग हमारा 25 नवंबर को रेल रोको आंदोलन में हमारा साथ देंगे। उन्होंने कहा है कि जवान और किसानों में कोई भेदभाव नहीं है, ये एक ही मिट्टी के हैं, एक ही खून पसीने के हैं, एक ही परिवार के हैं और इनका लक्ष्य, क्योंकि इन्हें लगातार इग्नोर किया जा रहा है, चाहे आज किसान भी परेशान है उसी तरह जवान भी परेशान है। और इस बात को लेकर यह चिट्ठी आपके सामने आई है, पंद्रह तारीख पंद्रह दस दो हजार तेईस आज की चिट्ठी है। मैं आपसे अवगत कराना चाहता हूं सबका सैनिक संघर्ष कमेटी ने क्या लिखा है। प्रेसिडेंट जनरल सेक्रेटरी, विषय किसान आंदोलन के दौरान पूर्व जवानों द्वारा किसानों को दिए गए समर्थन एवं सहयोग के बदले 25 नवंबर 2023 को पूर्व सैनिक जवानों द्वारा नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पर किया जा रहे रेल रोको आंदोलन में सहयोग एवं समर्थन देने के संबंध में श्रीमान जी निवेदन है कि पूर्व जवानों द्वारा pension और सुविधाओं में भेदभाव के विरोध में 20 फरवरी 2023 से जंतर मंतर पर अनिश्चितकालीन धरना चल रहा है। इस समय जंतर मंतर पर आठ महीने से लगातार धरना जारी है। किसान भाइयों, हम पूर्व सैनिक जवानों ने किसान आंदोलन के दौरान अपने किसान भाइयों का डटकर समर्थन किया था और इसी दौरान हमारी सबका सैनिक संघर्ष कमेटी लगातार अपने टेंट लगाकर दिल्ली मोर्चे में शामिल हुई थी। दिल्ली किसान आंदोलन के दौरान हम पूर्व सैनिक जवानों के किसानों के पक्ष में माननीय राष्ट्रपति जी से अपने मेडल भी लौटाए थे। 26 जनवरी को ट्रैक्टर परेड में भी पूर्व सैनिक जवान मेडल पहनकर शामिल हुए थे। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं कि किसान यूनियन में बहुत बड़ी संख्या में पूर्व सैनिक और जवान मेंबर्स हैं और उन्हीं का परिवार है। किसान भाइयों, केंद्र सरकार द्वारा पूर्व सैनिकों के साथ जो भेदभाव किया जा रहा है और यही कारण है कि पूर्व सैनिक जवान पिछले आठ महीने से जंतर मंतर पर अनिश्चितकालीन धरने पर बैठे हैं। किसान भाइयों, सेना में लगभग 90 परसेंट जवान किसान के बच्चे हैं और pension आने के बाद खेती का ही काम करते हैं। किसान भाइयों, हम दो बार 23 जुलाई 2023 और 20 सितंबर 2023 को संसद घेराव कर चुके हैं, लेकिन केंद्र सरकार हमारी मांग माननीय सुप्रीम कोर्ट के तीन रिटायर्ड जजों की कमेटी तीन महीने के लिए बनाने की मामूली मांग नहीं मान रही है। इसलिए हम पूर्व सैनिक जवानों ने 25 नवंबर 2023 को दिल्ली रेलवे स्टेशन पर अनिश्चितकालीन समय के लिए रेल रोको आंदोलन कार्यक्रम बनाया है और हमने इसलिए किसान यूनियनों से अनुरोध करते हैं कि इस प्रकार सैनिक जवानों के किसान आंदोलन में भाग लिया, उसी प्रकार किसान यूनियन भी हमारे रेल रोको प्रदर्शन में शामिल हो।
हम आपके बहुत धन्यवादी रहेंगे। ऑल india प्रधान प्रगट सिंह साहब, नेशनल एडवाइजर एसपी सिंह गोसल साहब, पंजाब प्रधान तस्वीर, यूथ प्रधान सुरजीत और जनरल सेक्रेटरी हरवाल सिंह की तरफ से लेटर है और 15 तारीख का है दोस्तों। और इसमें आह्वान किया गया है, बड़ी बातें की गई, ये भी आप सुन सकते हो। प्यारे पूर्व सैनिक फौजी भाइयों, आपकी जायज मांगों के संघर्ष को चलते हुए 10 महीने हो जाएंगे। 10 महीनों के संघर्ष से एक बात तो साबित होती है कि जवानों की मांगें 100% जायज हैं। केंद्र जायज मांगों को मानने की बजाय अपनी गोदी संस्थाओं के व्यक्तियों के द्वारा जंतर मंतर के आंदोलन को तोड़ने का भरपूर प्रयास कर रही है। ये सभी पूर्व सैनिक 10 महीनों में समझ चुका है कि अगर जवानों की मांगों पर 3 जजों की कमेटी बनती है तो जवानों की pension में इजाफा होगा और केंद्र यह भी अच्छी तरह जानता है। इसका मतलब उन्हें इस बात का भय है कि, कि जो जज है वो यदि ट्रांसपेरेंट होकर के निर्णय करते तो जवानों के पक्ष में जाएगा और हम स्थिति में नहीं है कि उनकी इन मांगों को मंजूर कर पाए। केंद्र को मालूम है, इसलिए सरकारी खजाने से पैसे जाएंगे, इसलिए केंद्र जवानों की बात मानने को तैयार नहीं है। पूर्व सैनिकों हम क्या करें? सिर्फ एक रास्ता बचता है कि संविधान के दायरे में आंदोलन किया जाए और गूंगी बहरी सरकार को कुंभकर्णी नींद से उठाया जाए। आज अगर जंतर मंतर का धरना पीछे हटता है तो OROP 3 भी हाथ से जाएगी और 8वां वेतन आयोग में सीधा सीधा नुकसान होता है। और उन्होंने कुछ कविता की पंक्तियां लिखी हैं कि उन्होंने कहा, इसलिए रहा संघर्ष की हम चुने जिंदगी आंसुओं से नहाई न हो, शाम सहमी न हो, रात हो न डरी, भोर की आंख फिर डबडबाई न हो, इसलिए 25 नवंबर को चलो। सूर्य पर बादलों का न पहरा रहे, रोशनी रोशनाई में न डूबी हो, यूं न ईमान फुटपाथ पर पड़ा हो, हर समय आत्मा सबकी उबीन हो, आसमां पे टंगी हो न खुशियां हलियां, कैद महलों में सबकी कमाई न हो। इसलिए 25 नवंबर को आप दिल्ली रेलवे स्टेशन पर पहुंचिए। कोई अपनी खुशी के लिए गैर की रोटियां छीन ले हम नहीं चाहते, छीन कर थोड़ा चारा कोई उम्र की हर खुशी बीन ले हम नहीं चाहते, किसी के लिए मखमली बिस्तरा और किसी के लिए एक चटाई न हो, इसलिए 25 नवंबर को दिल्ली चलो। अब तमन्नाएं फिरने करें खुदकशी, ख्वाब खौफ की चौकसी न रहे, श्रम के पांव में न हो पड़ी बेड़ियां, सत्य की पीठ पर ज्यादती न सहे, दम न तोड़े कहीं भूख से बचपन रोटियां। दोस्तों आ, ये बहुत अच्छी कविता है, भावभीनी आपसे रिक्वेस्ट की गई है। और जैसा कि इसके साथ एक वीडियो एसपी गोसल साहब कह रहे हैं कि मोदी जी के पास सैनिक के पास सैनिक उनका परिवार है, सैनिकों के साथ दिवाली मना रहे हो, सैनिकों के साथ होली मनाते हो। पिछले आपने 35 साल में आपको सैनिक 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 और सैनिक के साथ लड्डू खा के आपने खूब मलाई ली है, खूब सत्ता 10 साल से आप लगातार सत्तासीन हो और आगे भी भगवान करे आप 5 साल और बढ़ो, कोई ऐतराज नहीं है। हम कहते हैं कि जो आपने कहा है वो करके दिखाइए। और हम आपसे 3 जजों की मांग कर रहे हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि दिल्ली जंतर मंतर पर भी दिवाली के दिन लोग अपना घर द्वार छोड़कर उन्होंने काली दिवाली मनाई है। और ये अपने लिए नहीं, 25 लाख सैनिक और वीर नारियों के अस्तित्व का सवाल है।
अभी नहीं तो कभी नहीं। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
प्रधानमंत्री मोदी जी जो बॉर्डरों पे जाते हैं हमारे बच्चों को लड्डू खिलाने के लिए, दिवाली मनाने के लिए, मोदी जी को हम प्रधानमंत्री जी को अपील करना चाहते हैं। हमारे को उम्मीद थी कि शायद आज ना पहाड़ों के ऊपर जाके जहां पर जंतर मंतर पे आएंगे, जहां से डेढ़ किलोमीटर दूर संसद है, और वो नहीं आए। हमारे को इस उम्मीद से हम जहां पहुंचे थे और प्रधानमंत्री से हम अपील करना चाहते हैं कि आप लड्डू खिलाने जाते हो हमारे बच्चों को, वो बच्चे भी हमारे हैं, हमारे समाज, सैनिक समाज के बच्चे हैं, गरीब परिवारों के बच्चे हैं, किसानों के बच्चे हैं, बहुजन समाज के बच्चे हैं, और उनके बाप जो 20 फरवरी से जहां बैठे हैं, अगर आप उनके साथ जहां पर आज दिवाली मनाने आ जाते हैं और आज हमारे जो बच्चे बॉर्डरों पे हैं उनका हो सकता जो उससे भी ज्यादा डबल हौसला बढ़ता कि हमारे माई बाप बुजुर्ग जो है दस महीने से अपनी हड्डियां रो रहे हैं जंतर मंतर ते, उन्होंने सुनने के लिए हमारा जो प्राइम मिनिस्टर गया है, दिवाली मुबारक देने गया है, मांगे माननी नहीं माननी वो बाद की बात है, लेकिन हमारे को उम्मीद थी नहीं आए, फिर भी हम अपील करते हैं, अभी भी मौका है पच्चीस नवंबर तक अगर सरकार हमारे से बातचीत करती है, जो हमारी मेन मुख्य मांग है तीन रिटायर्ड जजों की कमेटी बना दे तो अच्छी बात है, देश के हित में होगा, समाज के हित में होगा, नहीं तो पूरे देश के साबका सैनिक रोडों के ऊपर आ जाएंगे और पच्चीस नवंबर को रेल जाम करेंगे। अगर उसके बावजूद भी अगर सरकार नहीं झुकती, हम कोई और इससे भी बड़ा जो है कोर्स ऑफ एक्शन करेंगे, क्योंकि हम जहां जिस दिन बैठे थे बीस फरवरी को, उस दिन हमने कसम खाया था, या तो हम इस मोर्चा जीत के जाएंगे, जहां हम जहां से हमारी डेड बॉडी जाएगी, वो कोर्स ऑफ एक्शन बाद में लिया जाएगा।
भारत माता की, भारत माता की, भारत माता की।